हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल VIRU cricket prediction में। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले इस मैच का सब अपडेट्स, एनालिसिस, टॉस प्रेडिक्शन और प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो दोस्तों वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, वीडियो के लास्ट तक जरूर बना रहे। अब आगे बात करते हैं जहाँ पे मैच नंबर थ्री जो कि खेला जाएगा इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के बीच में। पहले दो टी ट्वेंटी मैचों में जिस तरह भारत ने ऑस्ट्रेलिया को हराया हुए काबिल तारीफ था। टीम ने लास्ट मैच जीतकर सीरीज में दो लीड ले लिए। तो वहीं भारत ऑस्ट्रेलिया के बीच तीसरा टी ट्वेंटी जो गुवाहाटी बरसपरा क्रिकेट स्टेडियम में खेला जाएगा। ऑस्ट्रेलिया टीम इस मैच को जीतकर सीरीज में बनना रहना चाहिए और भारत इसको जीतकर सीरीज अपने नाम करना चाहिए। वहीं अगर pitch report की बात की जाए तो बरसपरा क्रिकेट स्टेडियम के पिच हाई स्कोरिंग नहीं है, मैच के लिए बैटिंग विकेट की उम्मीद है। इसके पिछले गेम में जितना सपाट होने की संभावना नहीं है और सेकेंड इनिंग में यहाँ काफ़ी ड्यू देखने को मिल सकता है, जिसके चलते सेकंड बैटिंग इजी होगा। वहीं अगर वेदर रिपोर्ट की बात की जाए तो मैच के दिन मौसम सुहाना रहेगा, शाम के बाद ओस पड़ सकती है, टेम्परेचर पंद्रह से बीस डिग्री के सेल्सियस के बीच में रहेगा। वहीं अगर टॉस प्रिडिक्शन की बात की जाए तो सेकेंड इनिंग में ड्यू के चलते यहाँ टॉस जीतने वाली टीम पहले बॉलिंग करना चाहेंगे। अब आगे बात करते हैं, चलते टीम इंडिया का शॉर्ट एनालिसिस करते हैं। तो लास्ट मैच में टीम इंडिया का बैटिंग बहुत स्ट्रॉन्ग दिखी। टॉप थ्री बैटर्स ने अर्धशतक लगाया, यशस्वी जायसवाल ने टीम को अच्छा स्टार्ट दिया। विकेट इनिंग खेल ऋतुराज गायकवाड़ भी सेट होकर अच्छे स्ट्रोक खेले। ईशान किशन ने फॉर्म में देखा, बैक टू बैक पचास दो मैच में बनाए, उन्होंने प्रूफ कर दिया कि वे बेस्ट बैटर है। उन्होंने मैच विनिंग नॉक खेला। कप्तान सूर्या तो है ही बेस्ट प्लेयर जो टीम के ट्रम्प कार्ड है। फिनिशर रिंकू सिंह जिन्होंने लास्ट दो गेम में फिनिश किया, अच्छी स्ट्राइक रेट से रन मारा। तो वो भाई लोग अपनी टीम यहाँ पे परफॉर्मेंस करने के लिए रेडी है। तो वक्त ऑस्ट्रेलिया को बदला लेने का। लास्ट मैच में टीम इंडिया की बॉलिंग में सुधार दिखी। प्रसिद्ध कृष्णा न्यू बॉल से स्टार्ट करेंगे। लास्ट गेम में उन्होंने तहलका मचा दिया, उन्होंने तीन विकेट लिए थे। अर्शदीप थोड़े से महंगे साबित हुए तो इस मैच में उन्होंने लाइन लेंथ में सुधार करना होगा। न्यू बॉल की जोड़ी इस बात अच्छे बैटर अगेंस्ट ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है। लेग स्पिनर रवि बिश्नोई जो अब तक सीरीज में भारत के सबसे बेस्ट बॉलर है, लास्ट गेम में उन्होंने स्टार्टिंग में विकेट लेकर ऑस्ट्रेलिया की कमर तोड़ दी। कलाई के स्पिनर विकेट लेने की एबिलिटी है। अक्षर पटेल भी लास्ट मैच में अच्छा बॉलिंग किया, वे इकोनॉमिकल थे। मुकेश कुमार जो बहुत अच्छा मेहनत करनी होगी उनको, बॉल स्विंग नहीं कर पा रहे हैं। वहीं आगे बात करते हैं इंडिया का प्लेइंग इलेवन देखते हैं, जहाँ पे सूर्य कुमार यादव जो कि कप्तान है, ऋतुराज गायकवाड़, ईशान के साथ जो विकेट कीपर है यशस्वी जायसवाल, तिलक वर्मा, रिंकू सिंह, अक्षर पटेल, रवि बिश्नोई, अर्शदीप सिंह, मुकेश कुमार और प्रसिद्ध कृष्णा। अगर बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया का शॉर्ट एनालिसिस करते हैं तो लास्ट गेम में ऑस्ट्रेलिया की बैटिंग बॉलिंग दोनों डिपार्टमेंट में फेल रहा था। लास्ट दोनों मैच में ओपनर मैथ्यू शॉर्ट फेल रहे हैं जो स्टीव स्मिथ के साथ ओपनिंग कर, लेकिन यह जोड़ी अब तक फ्लॉप रही। स्मिथ ने जरूर फर्स्ट इनिंग में पचास रन बनाया था। नंबर थ्री पर विकेट कीपर जॉश इंग्लिस आते ही उन्होंने पहले मैच में सेंचुरी बनाए थे। मिडिल ऑर्डर की बात की जाए तो काफ़ी स्टेबल रहा दिख रहा है। स्टोनिस और टिम डेविड किसी वक्त मैच में पलट सकते हैं। दोनों हिटिंग एबिलिटी रखते हैं। लास्ट मैच में मैक्सवेल कमबैक किया लेकिन यह फ्लॉप है। इस मैच में मैक्सवेल कमाल कर सकते हैं। मैथ्यू वेड ने लास्ट मैच में कुछ अच्छे शॉट्स लगाए थे और टीम के लिए अटैकिंग क्रिकेट खेला था। इस सीरीज में ऑस्ट्रेलिया की बॉलिंग अब तक वीक दिखी। लास्ट दो मैच में उनके बॉलर्स ने दो सौ ज़्यादा रन बनवाया। फास्ट बॉलर इफेक्टिव नहीं दिखे। फास्ट बॉलर डीन एबॉट अब तक सीरीज में काफ़ी मांग रहे, उन्होंने सुधार करना होगा। नाथन एलिसन ने विकेट जरूर लिया था लेकिन वो अभी तक काफ़ी महंगे साबित हुए। लेग स्पिनर एडम जंपा को लास्ट गेम में चांस मिला था लेकिन वो भी विकेटलेस रहे। लेग स्पिनर तनवीर संघा ने ठीक ठाक बॉलिंग किया। लास्ट गेम में फास्ट बॉलर जेसन बेहरेनडॉर्फ को ड्रॉप कर लिया गया था, वो वापसी कर सकते हैं। यहाँ सेम कंडीशन में उन्हें फायदा होगा। वहीं अगर ऑस्ट्रेलिया के प्लेइंग इलेवन की बात करें तो मैथ्यू वेड जो कप्तान और विकेट कीपर दोनों हैं, Steve Smith, Travis Head, Glenn Maxwell, Marcus Stoinis, Jong Josh Inglis, Tim David, Jason Behrendorff, Adam Zampa, Sean Abbott और तनवीर संघा। तो ये रहे ऑस्ट्रेलिया के प्लेइंग इलेवन। तो फाइनली दोस्तों हमने हर एक चीज़ पे डिस्कशन कर लिया। अब आगे बढ़ते हैं, चलते विनर की ओर। तो हमारे अकॉर्डिंग आज का मैच विनर इंडिया होगा क्योंकि इंडिया कमबैक कर चुकी है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग है अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया को। तो यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया को हार मिल सकती है। तो ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहे। हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट में बताएं कि हमारा वीडियो कैसा लगा। ओके गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।